हेलो फ्रेंड्स, मैं विजया आपका स्वागत करता हूँ अपने चैनल वीचपुड इंडिया में आज हम बनाने जा रहे हैं अरवी के पत्ते के पकोडे जो कि काफी क्रिस्पी और ड्रेस्टी होता है तो आए शुरू करते हैं अरवी के पत्ते के पकोडे यह देखिए दोस्तों यह हमारा बन के पूरा तया है इसको हम दोस्तों यह गुईया की पत्ती है अर्वी जिसे बोलते हैं इसके हम पकोड़ी बनाएंगे आज बड़े अर्वी के पत्ते को हमने काट लिया है बारिक बारिक करीब 15-20 अर्वी पत्ते हैं इसमें 100 ग्राम हमें बेशन डाला है और चार चम्मच चावल का आठा उससे काफी क्रिस्पी होता है इसमें 4-5 हरेमेज काटी है एक चम्मच इसमें हल्दी डाला है आधा चम्मच गरम मसाला और एक प्याज इसमें काटा है सबको स्वाद अन्सवाद नमक डालके हम इसको मिक्स कर लिए हैं मिक्स करके इसको 10 मिनट के लिए हम छोड़ देंगे उसके बाद इसको कडाई में फ्राई करेंगे हमें डीफ फ्राई करना है दोस्तों बहुत ही क्रिस्पी बनती है तो चलिए पर फ्राई करते हैं कडाई को हमने गरम होने के लिए रख दिया है इसको हम ऐसे गोल चट्टा करके बना लगे इससे ताई अच्छा आएगा अब करी इसमें डाल दिया है इसमें सुध्सरसों का तेल इस्तिमाल होगा अच्छे परीशह को आधे हैं अच्छे गरम करना है अजिए हमने सारे बेटर को राउंड सेफ दे दिया है इसको हलका चिपटा करके अब इसको पढ़ाए में हम तलेंगे तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है अब इसमें हम डालेंगे क्रिस्पी पकोड़ी ये करके साउधानी पूर्वाक इसमें हम डालेंगे बहुत अच्छा तेल गर्म हो चुका था एक तरफ ब्राउन होने तक इसको फ्राई करेंगे आज को बहुत ज्यादा तेज नहीं करना है वरना उपर से पकोड़ी जल जाएगी और अंदर कच्चा रह जाएगा इसको मीडियम आज पर थीरे थीरे पकाना है अगे अंदर का इससा है वो अच्छे से पक जाए और उपर क्रिस्पी ट्रेक्स्चर आए इसको हमने एक साइट से पलट लिया है कि अगरा है कि अलका गोंडम डाउं हो चुपा है कि अधे दूसरी तरफ सिक रहा है कि देमें आज पर इसको अच्छे से हुआ है कि अधे दाए तुसरी साइट से बी पलट देंगे बहुत ही क्रिस्पी टेक्स्चर आ रहा है यह देखे दोस्ता आवाज इसकी सुनें यह देखे दोस्तों यह हमारा बन के पुरा तया है इसको अंदर तक पक्टिया है और यह एकदम प्रिस्पी है आप देवनाई इसको इंज्वाइब करिए मेरे चैनल को सपोर्ट करिए आइस करिए शेयर करिए आपको बहुत बहुत भुत धन्ज़वाद नमस्तार